Hello students, welcome to Well Academy. और मैं ये TOC की वीडियो सीरीज में DFA के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ। बेसिकली मेरा जो टॉपिक शुरू है अभी फिलहाल डिस्कशन का वो है DFA के बारे में। अभी तक DFA construction के बारे में मैंने काफ़ी क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, बट GATE में जो है वो आप लोगों को कुछ डायरेक्ट क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। लाइक आप लोगों को DFA दिया रहेगा और उसके ऊपर कुछ ऐसे क्वेश्चंस फॉर्म किए जाएंगे या कुछ इस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम किए जाएंगे जहाँ पे आप लोगों को पूछा जाएगा कि कितने नंबर ऑफ स्ट्रिंग्स यहाँ पे इस DFA में एक्सेप्ट हो सकती है। ठीक है, अभी तक अपन ने देखा था कि जो स्ट्रिंग्स की कंडीशन होती थी उसको एक्सेप्ट करने वाला DFA मेरे को निकालना रहता था, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, आपको DFA दिया गया है और आप लोगों को काउंट पूछा गया है कि कितने नंबर ऑफ स्ट्रिंग्स जो है वो ये इस DFA से, इस पर्टिकुलर DFA से एक्सेप्ट हो सकती है। ठीक है, तो इसके लिए इसके बेस्ड पे कुछ न्यूमेरिकल्स मैं यहाँ पे आज डिस्कस कर रहा हूँ। इसी टॉपिक पे मैं आज कुछ प्रॉब्लम जो है वो डिस्कस करने वाला हूँ। और अगर आप लोगों में से कोई भी इस वीडियो सीरीज को फर्स्ट टाइम देख रहा है और अभी तक अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइड well academy के इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पे क्लिक करना मत भूलिएगा, क्योंकि जो भी आने वाले लेक्चर्स है उसके डायरेक्ट नोटिफिकेशंस आपके मेल पे मिलेंगे। और भी सब्जेक्ट्स आ रहे हैं गाइस, TOC के साथ बाकी सब्जेक्ट भी अपलोड हो रहे हैं। Now guys, हम डिस्कस करते हैं आज के प्रॉब्लम्स बेसिकली कि किस तरीके से इस प्रॉब्लम को फ्रेम किया गया है। ठीक है, नाउ देखिए यहाँ पे consider the following DFA, DFA दिया गया है and find out how many strings it accepts। ठीक है, मीन्स एक DFA दिया गया है और मुझे पूछा गया है कि ये कितने नंबर ऑफ स्ट्रिंग्स जो है वो एक्सेप्ट करेगा। ठीक है, तो देखिए DFA कुछ इस तरीके से दिया है, Q0, Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, Q6, यानी Q6 तक ऐसे 7 स्टेट्स दी गई है आप लोगों को। Q0 से Q1 0 या 1 कुछ भी आए तो जा सकता हूं मैं, 0 और 1 कुछ भी आए तो जा सकता हूं, 0 और 1 कुछ भी आए तो जा सकता हूं। Q6 मेरी फाइनल नहीं है, बाकी Q5 जो है वो मेरी फाइनल स्टेट है। It means Q0 से लेके Q5 तक की सारी स्टेट्स मेरी फाइनल है सिवाय Q6 को छोड़ के। तो अगर आप लोग देख सकते होगे, मुझे इतना तो पता हो रहा है कि भाई जो मैक्सिमम लेंथ जो है मेरे स्ट्रिंग की मैक्सिमम लेंथ कितनी एक्सेप्ट होगी, ज्यादा से ज्यादा 1 2 3 4 5, that's it. 5 length तक जो है वो स्ट्रिंग एक्सेप्ट होने वाली है। उसके आगे अगर कुछ भी आता है तो मैं नॉन फाइनल स्टेट में जा रहा हूं, नॉन फाइनल स्टेट में मीन्स एक्सेप्ट नहीं होगा। तो मेरी मैक्सिमम लेंथ क्या है, 2 5, okay string की। नाउ मेरी मिनिमम लेंथ क्या है ये भी मुझे जानना पड़ेगा। मिनिमम अगर आपकी स्ट्रिंग है भी नहीं, मींस लाइक इप्सिलॉन है, स्टिल आपका एक्सेप्ट हो जा रहा है, ठीक है, क्योंकि मेरी इनिशियल स्टेट अगर फाइनल स्टेट है तो मेरे प्रीवियस लेक्चर में आप लोगों को बता चुका हूं कि अगर इनिशियल स्टेट आपकी फाइनल स्टेट है तो आपका इप्सिलॉन जो है वो एक्सेप्ट होगा, ठीक है। तो इस केस में भी इप्सिलॉन एक्सेप्ट होने वाला है। Now guys मुझे काउंट निकालना है कि कितने स्टेट्स जो है, कितनी स्ट्रिंग्स जो है वो एक्सेप्ट होने वाली है, ठीक है। तो देखते हैं, अगर मैं इस स्टेट को कंसिडर करता हूं Q0, तो Q0 पे यानी मैं कुछ भी इनपुट नहीं देता, स्टिल मेरी एक स्ट्रिंग तो एक्सेप्ट हो रही है, that is called epsilon, ठीक है। इप्सिलॉन एक्सेप्ट हो रहा है मींस सिंगल स्ट्रिंग के लिए मैं लिखता हूं 0 0, क्योंकि 0 क्यों लिखा 2 raised to power 0, क्योंकि 0 बिट मैं कुछ भी इनपुट नहीं दे रहा हूं, स्टिल एक्सेप्ट कर रहा है। मेरे इनपुट अल्फाबेट्स क्या है 0 एंड 1, यानी दो इनपुट अल्फाबेट है, उसमें से मैं कोई भी इनपुट अल्फाबेट नहीं दे रहा हूं, मींस 2 raised to power 0, ठीक है। 2 raised to power 0 क्या आता है 1, it means 1 जो स्ट्रिंग है वो एक्सेप्ट होगी। नाउ मैं बात करता हूं अभी Q1 की, तो Q1 पे 1 लेंथ वाली स्ट्रिंग जो है वो एक्सेप्ट होगी। अभी 1 लेंथ वाली स्ट्रिंग कितनी पॉसिबल होगी, एक 0 और एक 1, ठीक है, यानी दो स्ट्रिंग पॉसिबल है जिसकी लेंथ जो है वो 1 होगी। It means मुझे क्या करना पड़ेगा 2 raised to power 1, ठीक है ना। देखिए आइदर 0 आया तो भी एक्सेप्ट करूंगा, आइदर 1 आया तो भी एक्सेप्ट करूंगा, यानी 2 raised to power 1 यानी 2 लेंथ 2, ठीक है ना, बेसिकली 2 आया तो दो स्ट्रिंग जो है वो स्ट्रिंग लेंथ 1 की वो एक्सेप्ट होगी। Now guys हम देखते हैं कि Q2 पे आप देख सकते होंगे 2 लेंथ वाली कोई भी स्ट्रिंग 0 एंड 1 की कोई भी स्ट्रिंग जो है वो एक्सेप्ट होगी 2 लेंथ वाली। तो 2 लेंथ वाली 0 एंड 1 की हर स्ट्रिंग यानी 4 कॉम्बिनेशन पॉसिबल है, 0 0 0 1 1 0 1 1, ठीक है, 4 कॉम्बिनेशंस, उसको मैं लिख सकता हूं 2 raised to power 2, ठीक है। यहाँ पे आया 2 raised to power 2 guys. तो सेम लाइक यहाँ पे अगर मैं Q3 की बात करता हूं तो Q3 पे लेंथ 3 की हर स्ट्रिंग एक्सेप्ट होगी। लेंथ 3 की कितनी स्ट्रिंग पॉसिबल है 2 raised to power 3, that's why 2 raised to power 3। देखिए 3 बिट्स अगर मैं कंसिडर करता हूं तो कितने कॉम्बिनेशन पॉसिबल है 2 raised to power 3, क्योंकि बाइनरी है ना 0 एंड 1, that's why. Now अगर मैं इस स्टेट की बात करता हूं तो यहाँ पे 2 raised to power 4 आएगा और इस स्टेट की अगर बात करता हूं तो 2 raised to power 5 आएगा। तो इसको मैं ऐड कर देता हूं 2 raised to power 4, 2 raised to power 5, ठीक है। तो गाइज इतने नंबर ऑफ स्ट्रिंग जो है वो टोटल मेरी एक्सेप्ट होने वाली है, ठीक है, क्योंकि देखिए मैक्सिमम लेंथ मेरी जो है वो 5 है, ठीक है, 1 2 3 4 5, तो 5 बिट्स नंबर से ज्यादा मैं एक्सेप्ट नहीं कर सकता। It means 5 यहाँ पे मैंने लिखा है 2 raised to power 5, और 2 raised to power 0 इसलिए आया क्योंकि 0 लेंथ वाली भी स्ट्रिंग मैं एक्सेप्ट कर ले रहा हूं, ठीक है ना, that's why 2 raised to power 0 आया। नाउ इसको मैं काउंट कर लेता हूं, 2 raised to power 0 means 1, this is called 2, this is 4, this is 2 raised to power 3 means 8, Then ये आता है 16, then ये आता है 2 raised to power 5 32। अगर मैं इनका एडिशन कर लेता हूं तो क्या आएगा, 4 प्लस 2 6 एंड 1 7 प्लस 16 प्लस 8 आता है 24 प्लस 32, ठीक है। Then ये आ जाएगा 1 4 5 6 63। गाइस इसका एडिशन आता है 63। That's why जो टोटल नंबर ऑफ स्ट्रिंग्स कितने पॉसिबल है जो कि ये गिवन DFA accept करेगा 63। 63 मेरे ऑप्शन में है, that is option number A is correct. Okay guys, now देखते हैं सेकंड प्रॉब्लम। सेकंड प्रॉब्लम किस तरीके से डिस्कस किया गया है। Consider the following DFA and find out how many strings it accept. जो यहाँ पे था सेम यहाँ पे भी है, ऑफ लेंथ 7, बट यहाँ पे दिया गया है कि लेंथ 7 वाली जो है स्ट्रिंग होगी वही एक्सेप्ट होगी, यानी मैं लेंथ को रिड्यूस नहीं कर सकता। Now next बोला गया है which starts from 10 and length जो है मींस मेरी जो स्ट्रिंग है वो 10 से स्टार्ट होनी चाहिए, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए मैं बहुत आसान तरीका आप लोगों को बता देता हूं कि अगर उन्होंने 7 लेंथ बोला गया है, अगर क्वेश्चन में 7 लेंथ बोला गया है तो 7 प्लेसेस आप ड्रॉ कर लीजिए सबसे पहले, ठीक है। इस तरीके से आपको 7 प्लेसेस ड्रॉ कर लेनी है। Then उसने बोला गया क्या है कि स्टार्ट होना चाहिए 10 से। देखिए आप यहाँ पे बोला गया है स्टार्ट्स विथ 10, यानी मेरा जो फर्स्ट 2 बिट्स है वो तो मैं चेंज नहीं कर सकता गाइस, 10 ही रहेगा। इसके अलावा कुछ आने वाला है क्या? नहीं। तो देख लेते हैं अगर 10 से स्टार्ट होता है तो मैं कहां पे पहुंच जा रहा हूं डायग्राम में, 1 और 0, तो मैं पहुंच रहा हूं Q2 पे, ठीक है। Q2 पे यानी मैं ऑलरेडी 10 को एक्सेप्ट कर ले रहा हूं, बट मुझे क्या करना है, लेंथ 7 पूछा गया है, तो ये लेंथ 7 नहीं है, ठीक है। तो लेंथ 7 कंप्लीट करने के लिए मुझे इस बिट्स को फिल करना है, ठीक है। Now guys आप लोग ऑब्जर्व कर सकते हो कि 1 0 आने के बाद Q2 पे मैं पहुंचता हूं एंड Q2 पे 1 एंड 0 का सेल्फ लूप है, यानी 1 0 के बाद 0 आए 1 आए, मैं फाइनल स्टेट पे ही रहूंगा। It means ये सारे प्लेसेस को मैं फिल कर सकता हूं किससे, आइदर 0 से और 1 से, कोई दिक्कत नहीं है, मैं फाइनल स्टेट पे ही रहूंगा, 0 1 से, 0 1 से, 0 1 से और 0 1 से, ठीक है। यानी आप लोग ऑब्जर्व कर सकते हैं लास्ट जो 5 बिट्स है, 5 बिट्स है उसको मैं 0 या 1 से किसी से भी फिल कर सकता हूं, मैं फाइनल स्टेट पे ही रहूंगा, ठीक है। तो गाइस आप लोगों को पता है 5 बिट से मैं कितने कॉम्बिनेशन बना सकता हूं 0 एंड 1 के 5 बिट से, 2 raised to power 5, ठीक है ना। 5 बिट्स दिए गए हैं बाइनरी के, तो 2 raised to power 5 combinations आप बना सकते हो, बहुत आसान है, ठीक है। 1 0 तो आपका कांस्टेंट रहेगा क्योंकि 1 0 से आपको स्टार्ट करनी है स्ट्रिंग को। Then उसके बाद 0 1 0 1 0 1 0 1 आप कुछ भी बना सकते हो, कुछ भी स्ट्रिंग बना सकते हो 0 1 की, क्योंकि 1 और 0 से मैं फाइनल स्टेट पे पहुंच जा रहा हूं। एंड then उसके बाद 0 आए या 1 आए मुझे उसके बारे में सोचना नहीं है। Now guys आप देख लीजिए कि किस तरीके से मैंने इसको सॉल्व किया है। आप इस प्लेसेस को आइदर 0 या 1 से फिल कर सकते हो, 0 या 1 से, 0 या 1 से, तो 2 raised to power 5 combinations आप लोगों को मिलेंगे, ठीक है। It means total 2 raised to power 5 strings are possible which is accepted by this DFA, ठीक है ना, which is accepted by this DFA which starts with 1 0। हाँ, इतना भी ध्यान में रखना, नहीं तो ये बाकी स्ट्रिंग्स भी एक्सेप्ट कर ले रहा है, बट 1 0 से शुरू होने वाली 2 raised to power 5 जो स्ट्रिंग्स है वही एक्सेप्ट करेगा। तो 2 raised to power 5 it means 32, 2 raised to power 5 means 32, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा, 32। Option B is the correct answer. इस तरीके से और भी प्रॉब्लम मैं डिस्कस करने वाला हूं मेरे आने वाले लेक्चर्स में। प्लीज फॉलो कीजिए मेरे लेक्चर्स को, और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.